नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Samsung Galaxy A33 5G vs Samsung Galaxy M32 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Galaxy A33 5G में 6.29 इंच जबकी Galaxy M32 में 6.27 इंच की लेंथ मिलती है जो की सेम जैसी ही है विडि की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही 2.91 इंच की विडि मिलती है बात करें थिकनेस की तो, Galaxy A33 5G में 0.32 इंच जबकि Galaxy M32 में 0.37 इंच की थिकनेस मिलती है जोकि Galaxy A33 5G से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, Galaxy A33 5G में 186 ग्राम्स जबकि Galaxy M32 में 196 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकि Galaxy A33 5G से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में same ही Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में same ही 20 Ratio 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में same ही 6.4 Inches मिलती है डिस्प्ले रेजिलूशन दोनों फोन में सेम ही, 1080 x 2400 मिलता है, स्क्रीन टु बॉडी रेशियो, गालेक्सी ए 33 5G में 83.68 प्रतिशत जबकि गालेक्सी M32 में 83.89 प्रतिशत मिलता है, बात करें PPI डेंसिटी की तो दोनों फोन में सेम ही, 411 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है, अ यानी विशेश्टाएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है, अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की, दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो, गालेक्सी ए 33 5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्र कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, माक्रो कैमरा और आखिर में डेप्ध कैमरा देखने को मिलता है, बात करें विडियो कैमरा की तो, गालेक्सी ए 33 5G में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं, और गालेक मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Galaxy A33 5G में Mali G68 जबकि Galaxy M32 में Mali G52 MC2 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Galaxy A33 5G में Samsung Exynos 1280 और Galaxy M32 में MediaTek Helio G80 मिलता है बात करें RAM की तो Galaxy A33 5G में 6GB की RAM मिलती है जबकि Galaxy M32 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB 6GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी केंते हैं वो Galaxy A33 5G में 128GB की storage मिलती है जबकि Galaxy M32 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB 128GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो Galaxy A33 5G में up to 1TB जबकि Galaxy M32 में up to 1TB है operating system की बात करें तो Galaxy A33 5G में Android V12 जबकि Galaxy M32 में Android V11 देखने को मिलती है battery Galaxy A33 5G में 5000mAh जबकि Galaxy M32 में 6000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो Galaxy A33 5G में 4 colors जबकि Galaxy M32 में 2 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Galaxy A33 5G में एक ही variant देखने को मिलता है जो की 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 23,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें Galaxy M32 की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 16,999 रूपीज 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 16,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy A33 5G में 7 फाइदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Samsung Galaxy M32 की तो उसमें 7 फाइदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कामरा में Galaxy M32 आगे है फ्रन्ट, सेल्फी कामरा में दोनों फोन सेम ही है प्रफोर्मेंस में Galaxy A33 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें शाउमी MI10T 5G है दुसरा वीवो एकुजे 3 5G है तीसरा सामसंग गालेक्सी A22 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें सामसंग गालेक्सी M42 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना